पकौड़े तो हम लोग बहुत तरह के खाते हैं, लेकिन प्याज के पकौड़े की तो बात ही कुछ और होती है। और बारिश के मौसम में गर्मा गर्म पकौड़े और तीखी चटनी या फिर केचप के साथ वाह मज़ा ही आ जाता है ना। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ प्याज के पत्ते की पकौड़ी। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। प्याज के पकौड़े बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ हरा वाला प्याज, जैसा कि आप सब देख रहे हैं। तो इसको हम लोग ना सागा प्याज भी बोलते हैं। ये बहुत ही छोटा छोटा है, तो इसको पहले हमें अच्छे से धो लेना है और फिर हम इसे अच्छे से छोटे छोटे पीस कट कर लेंगे। और उसके बाद ना हम बेसन का घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैं ली हूँ बेसन लगभग एक छोटी कटोरी और इसमें मैं डाली हूँ चिली फ्लेक्स और अजवाइन मंगरेल और इसके बाद हम डालेंगे अदरक थोड़ा सा कूट कर और हल्दी पाउडर थोड़ा और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा मैं ना काली मिर्च को खल में कूट कर डाली हूँ और टेस्ट के अनुसार नमक डाल दें। और लास्ट हम इसमें डालेंगे फ्रेश धनिया काट कर और उसके बाद हम इन सबको मिला लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे से मिला ली हूँ और इसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी और इसे हम अच्छा सा बैटर रेडी करेंगे। तो इसे अच्छे से मिलाना है। तो यहाँ पे देखिए इसका घोल तैयार हो चुका है, जैसा कि आप सब देख रहे हैं। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज जो हमने कट करके रखा है ना, पत्ता वाला वो। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे से काट कर धो ली हूँ और ये वाला जो घोल मैं बनाई हूँ ना बेसन का, उसमें हम इसको डालेंगे। तो यहाँ पे मैं सारा इसमें डाल दी और इसके बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। और इसमें हम थोड़ा सा ना गेहूं का आटा ऐड करेंगे, क्योंकि बेसन से सिर्फ अच्छे से चिपकता नहीं है ना। तो अगर हम आटा इसमें ऐड करेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से पकौड़ी बनता है। तो आप थोड़ा सा आटा डाल दें ताकि ये बहुत ही अच्छे से शेप आए। तो ये देखिए, ये अब हटेगा नहीं, अच्छे से ये सेट हो जाता है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करते हैं पकौड़ी को। तो मैं पैन में तेल डाली हूँ और इसमें हम एक एक करके पकौड़े डालेंगे इस तरीके से और मीडियम फ्लेम करके रखेंगे। और अब आप देख सकते हैं एक साइड से ये हल्का हल्का पक चुका है। तो अब हम इसे दूसरे साइड पलट देंगे। तो इसे हम हल्का ब्राउन करेंगे। तो एक साइड से ये ब्राउन हो चुका है और दूसरे साइड भी हम इसे ब्राउन कर लेंगे। अच्छे से हम इसे फ्राई कर लेंगे तेल में।
और अब आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से दोनों साइड से फ्राई हो चुका है, दोनों साइड से इसका कलर ब्राउन हो चुका है अच्छे से, ये देखिए। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे तेल से। तो यहाँ पे मैं एक जाली वाला बर्तन ली हूँ, मैं उसमें इसे निकाल रही हूँ ताकि इसका जो भी एक्स्ट्रा तेल रहेगा ना वो निकल जाएगा। और अब आप इसे सर्व कर सकते हैं पुदीने की चटनी, धनिया पत्ता की चटनी या फिर इमली की चटनी या फिर टमाटर की चटनी, जो भी चटनी के साथ आप प्याज की पकौड़ी खाइएगा ना तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा और ये बहुत ही हेल्दी भी होता है हरे प्याज की पकौड़ी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको प्याज की पकौड़ी की रेसिपी पसंद आई हो। तो अगर आपको प्याज की पकौड़ी की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ video को Like कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और जो भी मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि जो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.